आप अब वेल्कून तो मैं यूट्यूब चैनल थिंग टेक्निकली रहा आज की स्वीड़ों हम डिसकस करेंगे कि हम इमेल के साथ कोई भी 25 25 MB से अबव फाइल को अटैज करके सेंड कैसे करेंगे देखिए फ्रेंड्स आज कल मेंली हम इमेल का बहुत यूज करते हैं प्रोफेशनल इसका बहुत यादा यूज होता है कई बार क्या होता है कि हमने किसी भी इंसिट्यूशन को कहीं हमने जॉब के लिए अपलाई करना क्याद आता है वहां हमने रेज्यूमे वेरा सीवी वेरा सेंड करना था उसके लिए हम इमेल का यूज करते हैं और अगर हमारी कोई फाइल हमने किसी प्रोफेशनल वे में या किसी को सेंड करनी है और अगर उसकी कपैस्टी मोर देन 25 MB है अगर आप उसको ईमेल की हल्प से send करेंगे तो नहीं होगे उसके लिए हम यूज करेंगे Google Drive का तो यह process सारी करेंगे कैसे तो चलिए शुरू करते हैं यहां पर देखिए मैंने पहले से अपना Gmail account login कर रखा है then after that यहां left hand side पर देखे compose आ रहा है compose पर क्लिक करूंगा मैं then after clicking यहां देखिए first second third fourth fifth पर देखिए जो मैंने क्लिक किया आ रहा insert files using drive सो मैं इस पर click करूंगा जो भी आपकी file पहले तो यहां आएगा my drive जो मेरी files पहले से इसमें upload है वो शो करेगा shared with me किसी ने मेरे शाल file को share किया वो यहां शो करेगा recently में जो मैंने files currently में upload की है then upload में जो मैं यहां upload करना चाहता हूं किसी को send करने के लिए so मैं यहां उन file को drag भी कर सकता हूं otherwise यहां click करेंगे select files from your computer यहां से जो भी आपकी file उसको select करेंगे double click कर दीजिए यहां normal click करके यहां से open कर दीजिए यहां पर देखिए यह file मेरी यहां आ गई है यहां border है because you have selected more than 25 MB तो हम इसका use करेंगे google drive का mail करने के लिए so मैं यहां से इसको upload करूंगा यहां पर देखिए upload process हो रही है फिलाल इसको मैंने पहले से upload किया so मैं इसको cancel करता हूं यहां पर देखिए जब आपकी file upload हो जाएगी ऐसी आ जाएगी यहां पर मैं उस person की email id दूंगा जिनको मैंने यह send करनी है video यहां पर आप subject दे सकते हो जो भी आपका subject है video file नीची आपको यह message वरावी देना चाहें वह भी दे करें सकते हैं download the attachment कोई भी आपकी file 25 से अबब विशक कोई वह कोई software है कोई exe file या कोई हमारा video file है कोई document file है वह आप ऐसे ही attach करके इसको send कर सकते हैं then after that जब आप send पर क्लिक करेंगे यहां पर देखिए आप ने जो ID slack की थी वह आ रही है आप जिनके साथ share कर रहे हैं वह सिर्फ इस file को व्यू कर सके कोई comment कर सकते हैं edit वी कर सके या permissions दे सकते हो फिलाल वह इसमें changes भी कर सके इसलमें editing की permission दे रहा हूं यहां पर आप यह भी कर सकते हैं turn link और sharing यह मैं जिसको लिंक शेयर करूंगा वह सिर्फ file को देखी सकता है तो फिलाल मैं second पर click कर लूँगा then send कर दूँगा यह मैंने file जिनको send किया इनको पहुंच जाएगी दन वह इस file को click करके यह video को जो भी मैंने इसका किसा attachment भी जिया उसको click करके download करेंगे दन आफ्रर उसको प्ले कर सकते हैं जो भी सकता करना कर सकते हैं सब्सक्राइब हमारा आज की वीडियो कि हम email के से attach करके send कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो comment box में जरूर कमेंट करें like subscribe जरूर करें